Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम देखें लड्डू गोपाल जी के लिए इस तरह की ड्रेस बनाने वाले हैं। ये आप जन्माष्टमी पे अपने कान्हा को पहना सकते हैं, एकदम यूनिक और बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस है। तो ये ड्रेस पे आप फ्लावर की जगह कोई भी लेस वगैरह भी लगा सकते हैं, आप दूसरे फ्लावर भी लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। ये रहा मेजरमेंट चार्ट। मेजरमेंट चार्ट की हेल्प से आप इसे किसी भी साइज़ के लिए बना सकते हैं। अगर आप ये ड्रेस परचेज़ करना चाहते हैं तो आप मुझसे भी परचेज़ कर सकते हैं। आप मुझे seven two three seven eight six two four three nine बहत्तर सैंतीस छियासी चौबीस उनतालीस पे व्हाट्सअप मैसेज करके ले सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि इसका रॉ मटेरियल भी आपको अवेलेबल करवा दूँ, जैसे कि फ्लावर हुए, नेट हुआ, तो आप व्हाट्सअप में मैसेज करके पूछ लीजिएगा, अगर वहाँ पे अवेलेबल होगा तो आपको मिल जाएगा। ये देखें ड्रेस यहाँ से ऐसे खुली हुई है, हम इस तरह से करके कान्हा जी को पहना देंगे। इस ड्रेस के साथ आप मैचिंग का पगड़ी और पटका भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है। हम यहाँ पे इसे बांध लेंगे। तो ड्रेस मैं इस तरह से एक्सचेंज करके बांधती हूँ, ज़्यादा मुझे इजी लगता है और फिटिंग भी अच्छी आती है। ये इस तरह से हम पीछे की साइड में बांध देंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। आप देख सकते हैं पाँच नंबर के कान्हा को मैंने ये ड्रेस पहनाई है और कितनी सुंदर लग रही है। आप इसकी मैचिंग की पगड़ी और ज्वेलरी के साथ पहनाएंगे तो बहुत खूबसूरत लगेगी। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। आप बनाना सीख भी सकते हैं और परचेज़ भी कर सकते हैं। ये देखिए गाइस, सबसे पहले मैंने यहाँ पे बुकरम का पीस कट किया है। मैं अगर आपको बताऊँ इसका डायमीटर तो आप देखिए यहाँ पे ये मैंने दस इंच डायमीटर का बेस कट किया है। पाँच नंबर के कान्हा को ये ड्रेस आ जाएगी। इस तरह का बुकरम के ऊपर डायमीटर कैसे कट करना है इसकी वीडियो मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रही हूँ, आप चेक कर लीजिएगा। वहाँ से देख के आप इस तरह का डायमीटर किसी भी साइज के लिए कट कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इसे अस्तर के ऊपर रख के प्रेस कर देना है। सबसे पहले हम नीचे अस्तर का फैब्रिक रखेंगे और इसका ये जो ये देखें ये वाला हिस्सा है चमकने वाला, वो हमें अपने अस्तर के ऊपर ही रखना है और प्रेस कर देना है। तो चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये बुकरम पे अपनी अस्तर को प्रेस करके चिपका दिया है। इसकी एक साइड जो खाली है उधर भी हम लगाएंगे। तो देखिए बुकरम पे एकदम मैंने जितना बड़ा बुकरम था उतना ही बराबर में अस्तर को कट कर दिया है। ये आपको कैसे कट करना है इसकी वीडियो मैंने एक शूट की हुई है, तो उसका भी लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर लीजिएगा। वहाँ पे भी आप देख के बना सकते हैं कि कैसे आपको प्रेस करना है। अब देखिए हमने अपना ये अस्तर का फैब्रिक लिया है, इसके ऊपर रखेंगे। ये हमारा हाफ हाफ इंच बड़ा है, आप देख सकते हैं चारों साइड से। हमें क्या करना है, इसे मोड़ लेना है इसके ऊपर और इस पर सिलाई लगानी है। तो चलिए मैं मोड़ के सिलाई लगाती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है।
ये देखिए मैंने यहाँ पे सिल दिया है। सिलने के बाद हमें क्या करना है, इसे इस तरह से ऐसे मोड़ लेना है। ये ऐसे करके एकदम सेंटर से मोड़ के हम मार्क कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसे खोलना है और ये जो हमने सेंटर पे मार्क लगाया है, ये देखिए इसे चौक से मैं इसे डार्क कर देती हूँ जिससे आपको अच्छे से दिखाई दे। अब हमें क्या करना है, अपने इसी मार्क के इधर से हम ऐसे सिलाई शुरू करेंगे, पूरे राउंड पे लगाएंगे और यहाँ से उतार देंगे। मार्क के ऊपर से सिलाई नहीं लगेगी, मार्क के अगल बगल से लगेगी। चलिए लगाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी, आपको क्लियर दिख रही होगी। अब हमें क्या करना है, इसे कट करना है। तो जो हमने मार्क लगाया है एकदम इसी मार्क के ऊपर से हम इसे कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ सेंटर में जो हमारा एक्स्ट्रा बुकरम के बाद अस्तर का फैब्रिक है वो हमें निकाल देना है। बुकरम को नहीं, बिल्कुल भी कहीं से नहीं कट होनी चाहिए बुकरम, सिर्फ अस्तर का फैब्रिक हमने कट करके हटा दिया। ये देखें ये हमारा हो गया। और यहाँ से जो भी आपको एक्स्ट्रा दिख रही हो अस्तर, आप ये भी कट कर सकते हैं, ये इस तरह से। अब हमें इस पर नेफा अटैच करना है, तो नेफे के लिए भी मैं आपको फैब्रिक कट करना बता देती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमें ऐसे सीधा सा फैब्रिक लेना है। आप देखिए यहाँ से ये चार कोन है, चार कोन सा फैब्रिक को हमें ऐसे तिरछा करके कट करना है। ये स्केल लेंगे और इस तरह से रख के ऐसे तिरछा हमें कट करना है। ये ऐसे आप देखें ऐसे तिरछा हम कट करेंगे। तो यहाँ से कर लेती हूँ थोड़ा सा और इधर से, और ये हम चौड़ाई रखेंगे लगभग दो इंच के करीब में। तो मैं ऐसे अंदाजे से ही रख ले रही हूँ, आप अपना नाप के इसे दो इंच रख लीजिए। बस ये हमारी और एक पट्टी कट हो गई। आप देखें ये इस तरह से करके मैं इसे कट कर दूँगी। ये मार्क के ऊपर से ही हमने कट कर दिया। यहाँ से हम इसे सीधा कर लेंगे। अब हमारी और एक पट्टी कट है ही, हम नेफा अटैच कर देते हैं। नेफा अटैच करने के लिए इसे हमें उल्टा करना होगा। ये हमारी उल्टी साइड है। हमने ये जो नेफे का पीस कट किया, हम इसे ऐसे मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ेंगे और यहाँ पे हमें रख के सिलना शुरू करना है। इसे हमें पूरे राउंड पे सिल देना है। एक वीडियो मैंने सिर्फ नेफे के ऊपर भी डाली हुई है, आप ज़रूर चेक करिएगा। वहाँ पे मैंने आपको एकदम डिटेल में आराम आराम से पूरा सिल के दिखाया है। ये जो हमारा डबल फैब्रिक है ये पूरा इस राउंड पे सिलेगा। तो चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने सिल दिया। जब सिलने के बाद आपका इस तरह से ऐसे नेफा खड़ा हो जाए तो समझ लीजिए एकदम आपका परफेक्ट आने वाला है नेफा। हम अब क्या करेंगे, यहाँ से हम सिर्फ हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के बाकी का कट कर देंगे। ये मैंने कट कर दिया। यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा धागे वगैरह हैं उसे आप कट करके हटा दीजिए। हमने यहाँ पे ये डोरी ली है। हमें क्या करना है, ये जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है उसे ऐसे अंदर की तरफ मोड़ेंगे। डोरी को यहाँ पे हमें रखना है और इसे हम पलट के सिल देंगे। ये ऐसे करके यहाँ पे सिलाई लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि स्टार्टिंग और एंड में अपनी सिलाई को लॉक जरूर करना है और डोरी के ऊपर से सिलाई नहीं लगानी है। तो चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है।
ये देखिए हमारा बेस जो है वो रेडी हो गया है। अब इस पर आप किसी भी तरह की फ्लावर चिपका सकते हैं, किसी भी तरह का लेस लगा सकते हैं। डोरी हमारी देखिए इधर की उधर सरक रही है, एकदम आराम से रेडी हो गया। ये बैक साइड पे आएगा, बैक साइड से हमारी फिनिशिंग आप देख सकते हैं कितनी अच्छी है। फ्रंट पे ये हमारा पूरा फ्लावर या लेस जो भी आप लगा रहे हैं उससे ये कवर हो जाएगा। तो मैं तो इस पर फ्लावर लगाने वाली हूँ, तो चलिए लगा के दिखाती हूँ आपको। अब देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे चार कलर में ये फ्लावर ले लिए हैं और अपना बेस ले लिया है। इस पर हमें ये फ्लावर लगाने हैं। अब मैं कुछ चीज़ें आपको क्लियर कर देती हूँ। देखिए जैसे ये सेल में ये फ्लावर भी जाते थे, बट इस बार मैंने भी स्टॉक चेक नहीं किया है। बट आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं कि क्या हमें ये फ्लावर मिल पाएंगे कि नहीं मिल पाएंगे, तो वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि मिल पाएंगे कि नहीं मिल पाएंगे। तो ये फ्लावर भी आप चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं। बाकी मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया कि आप ड्रेस चाहें तो परचेज़ भी कर सकते हैं। आप मुझे seven two three seven eight six two four three nine बहत्तर सैंतीस छियासी चौबीस उनतालीस पे व्हाट्सअप मैसेज करके ले सकते हैं। तो चलें, ये देखिए हमें अपना सारा कलर एक एक करके इस तरह से ऐसे लगाना है। पहले हम ऐसे बाहर बाहर पूरे राउंड पे लगाते हैं। ये देखिए जब ये राउंड भर जाएगा तो फिर हम यहाँ अंदर पूरा राउंड बना देंगे। ऐसे हम अपना पूरा फ्लावर एडजस्ट करके इस पर पूरा लगा देंगे, जिससे पूरी हमारी फ्लावर से ही ड्रेस भर जाएगी। मैं यहाँ पे इसे ग्लूगन की हेल्प से चिपकाऊंगी। आप यहाँ पे फैब्रिक ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं और नहीं तो आप इसे सुई धागे की हेल्प से भी सिल सकते हैं, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। ग्लू गन से चिपकाने पे कुछ लोग कमेंट करके पूछते हैं कि ये निकलेगा तो नहीं, तो मैं जो स्टिक यूज़ करती हूँ ग्लू स्टिक, वो बहुत मजबूत होती है। इस पर खींच के निकालेंगे तो फैब्रिक और ये फट जाएगा, बट ग्लू छूट के निकलती नहीं है, तो वो बहुत मजबूत होती है। मैंने पहले भी जो ड्रेसेस सेल की हैं, आप में से बहुत सारे लोगों ने परचेज़ की होगी, उनको ये चीज़ें पता है। तो चलिए मैं इस पर चिपका लेती हूँ सारा, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए हमारी ड्रेस यहाँ पे बन के कंप्लीट हो गई। इसमें मैंने सारे फ्लावर लगा दिए हैं। फ्लावर लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि आपका बीच से हिस्सा खुला होना चाहिए। देखिए ये फ्लावर मैं चाहती तो यहाँ पे भी चिपका सकती थी, बट मैंने नहीं चिपकाया है, जिससे हमारा दोनों अलग होता रहे। बस यहाँ पे हमारी ड्रेस जो है वो बन के कंप्लीट हो गई है। इसमें आप बीच बीच में वाइट कलर की मोती भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत खूबसूरत लगेगी और ये ऐसे भी बहुत सुंदर लग रही है। अब चलिए आपको चोली बनाना बताती हूँ। तो पाँच नंबर के कान्हा के लिए चोली की जो लंबाई चाहिए वो हमें दस इंच और चौड़ाई हमें साढ़े चार इंच चाहिए। ये देखिए ये रहा मेज़रमेंट चार्ट। तो सभी साइज़ में देख लें, जीरो साइज़ में आप पाँच इंच लंबाई रख लीजिए, एक नंबर में छः इंच, दो नंबर में सात इंच, तीन नंबर में आठ इंच, चार नंबर में नौ इंच, पाँच नंबर में दस इंच, छः नंबर में ग्यारह इंच, सात नंबर में बारह इंच, आठ नंबर में तेरह इंच, नौ नंबर में चौदह इंच और दस नंबर में सोलह इंच। और जो चौड़ाई है जीरो साइज़ में ढाई इंच, एक नंबर में तीन इंच, दो नंबर में साढ़े तीन इंच, तीन और चार नंबर में चार चार इंच, पाँच और छः नंबर में साढ़े चार चार इंच, सात नंबर में पाँच इंच, आठ नंबर में छः इंच, नौ नंबर में सात इंच और दस नंबर में आठ इंच हम रखेंगे।
तो मैं यहाँ पे 10 इंच लंबाई ले लेती हूँ और मैंने यहाँ पे साढ़े चार इंच चौड़ाई का फैब्रिक लिया क्योंकि हमारी ड्रेस जो है वो पाँच नंबर के कान्हा के लिए बन रही है। नेट का ही फैब्रिक मैंने लिया है। हम इसे एक बार इधर से मोड़ेंगे और एक बार इधर से, फिर दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख के हम सिलाई लगा लेंगे। इस पर सिलाई लगाते वक्त आप इस पर चाहें तो अपनी लेस भी लगा सकते हैं। तो मेरी ड्रेस में देखिए ये सिल्वर कलर आ रहा है, इसलिए मैं यहाँ पे सिल्वर कलर की गोटा पट्टी वाली लेस अटैच करूँगी। बहुत सस्ती मिलती है मार्केट में। तो चलिए मैं इसे लगाती हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे पहले सिलाई लगा लें, उसके बाद लेस अटैच करें और आप चाहें तो साथ साथ कर सकते हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, हम हमारा ये पीस रेडी हो गया है। हम इसे इस तरह से बीच से मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद सेंटर से कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ पे हमें थोड़ी दूर तिरछी सी सिलाई लगानी है। चलिए लगाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे सिल दिया है। सिलने के बाद हम यहाँ पे अपनी ये गोटा पट्टी वाली लेस ही रखेंगे डोरी के लिए और इसे भी रख के सिल देंगे तो हमारी ये चोली भी कंप्लीट हो जाएगी। चलिए करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए हमारी चोली रेडी हो गई है, हमारी ड्रेस भी रेडी हो गई है। ये देखिए कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट वीडियो में इसके साथ की पगड़ी भी आपको बता दूँ, जिससे आपके लिए इसके साथ की पगड़ी बनाना भी ईजी हो। तो चलिए अब मैं इसे आपको पहना के दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइस, मैंने यहाँ पे जो ड्रेस है पाँच नंबर के कान्हा को पहना दी है। बहुत ही खूबसूरत लग रही है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप भी इसे बना सकते हैं अपना कान्हा के लिए। तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक वीडियो देखें, जो भी चीज़ नहीं समझ में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैंने वैसे बहुत डिटेल में समझा दी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं ही नहीं होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।